संगठन क्या चलाते हो, खाक चलाते हो? जब तुम इतने दिनों से एक अच्छा आदमी पैदा नहीं कर पाए तो काय का कार्यकर्ता पैदा पैदा करते हो? इसलिए कहता हूं कि गुलाम कार्यकर्ता पैदा करते
Suramere majjapammadatthana veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Suramere majjapammadatthana veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Sudhir Raj ji आइए।
हो। जो कमी अगर थोड़ी बहुत है तो वो कमी हमारे प्रचार और प्रसार की है कि हम अपनी अच्छी बातों को प्रचार प्रसार में बहुत स्पीड से नहीं लेके आ पा रहे हैं, और हमसे ज़्यादा जिसकी स्पीड प्रचार प्रसार की है वो अपनी बेकार बातें भी हमारे दिमाग में डाल देता है <clears throat> और हमारे लोगों तक वही बात पहुंचती है तो वही सच हो जाती है। किसी के पास अगर एक अमरूद है और जीवन भर एक अमरूद है तो उसके लिए एक अमरूद ही सच है, और किसी के पास अगर टोकरी भर के अमरूद हैं तो उसके लिए एक अमरूद फिर सच नहीं है। ये जो अगर कोई ध्यान दे और अच्छी तरह से ध्यान दे, क्योंकि कई बार मुझे बीच में जब हमारे बाहर के लोग या जो नए लोग हैं या जो पुराने लोग हैं, जब वो चर्चा में एक बार ये कह देते हैं कि हमको ऐसा करना चाहिए, आपको वैसा करना चाहिए, सीधे सीधे ऑर्डर पास कर देते हैं, तो मुझे बीच में कूदना पड़ जाता है, क्योंकि यहाँ जब कमांड दी जा, जाती है तो वो कमांड ठीक है या खराब है उसको जज नहीं करते, और हमारे लोग उसमें बहस में चले जाते हैं और फिर अपनी भी कुछ ना कुछ में जोड़ देते हैं, तो लगता है कि बात आगे बढ़ेगी तो उसको रोकना चाहिए। कोई अगर ध्यान दे और पूछे क्या बुद्ध किसी को नमो बुद्धाय करते थे, कोई पूछे कि नमो बुद्धाय कब से आरंभ हुआ, तो क्या जवाब देगा कोई? जय भीम का तो दे सकते हैं कि डॉक्टर Ambedkar के बाद में जय भीम कहां से स्टार्ट हुआ, उसकी हिस्ट्री है, पर नमो बुद्धाय, अब तो कुछ लोगों ने अपने नाम को आगे चमकाने के लिए कहना शुरू कर दिया नमो बुद्धस्य। बुद्धाय और बुद्धस्य का मतलब एक ही होता है, बुद्ध के लिए। तो बुद्ध के नमो बुद्धाय का मतलब है नम्र होता हूं बुद्ध के लिए। अब बुद्ध है कहाँ, यहाँ कहाँ रखें यहाँ बुद्ध, जो बुद्ध के लिए नमन होना है, नम्र होना है। वह चलता है क्योंकि संबोधन कई तरह के होते हैं। जो हाथ मिलाने का संबोधन है, हेलो हाय का है, वो व्यापारिक संबोधन होता है। जो जय भीम या नमो बुद्धाय या अस्सलाम वालेकुम या सत श्री अकाल, ये जो होते हैं ये धार्मिक संबोधन होते हैं। जो कुछ किसी व्यक्ति के होते हैं, जैसे जय भीम हो गया, कबीर की जय हो गया, संत गुरुदास की जय हो गया, ये किसी व्यक्ति की जय जय कार्य के संबोधन होते हैं। और भी संबोधन होते हैं, मगर अंग्रेजों का संबोधन अच्छा है, वो गुड मॉर्निंग गुड इवनिंग बोलते हैं, उसमें धर्म नहीं आता, उसमें आपके लिए मंगल कामना है कि आपके लिए शुभ जो गुड मॉर्निंग है वो अच्छी हो, मॉर्निंग अच्छी हो, शाम अच्छी हो, दोपहर अच्छी हो। तो बुद्ध क्या कहते थे? क्योंकि यहाँ जब आदमी ऑर्डर पास कर देते हैं तो कम से कम सोचे आगे पीछे कि भाई बुद्ध क्या कहते, क्या बुद्ध किसी को नमो बुद्धाय करते थे? क्या बुद्ध से पहले, बुद्ध बनने से पहले नमो बुद्धाय था? तो कोई संबोधन तो रहा होगा।
वो जो संबोधन है जिसको बोलते थे वो पाली के अंदर है नमक्कार। नमक्कार का मतलब है कि नम्न होके कर्म करता हूं, नम्न होने का कर्म करता हूं, नम्न होने का कार्य करता हूं, नम होने का कार्य करता हूं, पोलाइट होने का कार्य करता हूं। तो ये नमक्कार शब्द पाली का है, इसको ही बाद में संस्कृत करके नमस्कार बना दिया गया। और जब उन्होंने संस्कृत में इसको चेंज किया तो इसको नमस्ते कर दिया, नम्र स्तुति, नम्र स्तुति करता हूं, यानी नमस्कार का नमस्कार हुआ, नमस्कार का नमस्ते हो गया। तो जो यहाँ एक हमारे जो साथी हैं, क्योंकि वो अपने राजनीतिक पार्टी में धीमंतु इस्तेमाल करते हैं, तो उन्होंने भी कह दिया कि धीमंतु ठीक रहेगा। दरअसल आपने श्री पाए बहुत खाए होंगे, हमारे जो लोग हैं क्योंकि श्री पाए बहुत खाते हैं, जो श्री पाए मिलते हैं, श्री माने सर होता है और पाए माने पैर, श्री पाए लाते हैं। तो जो श्री शब्द है, ये श्री शब्द का मतलब होता है सर या ऊंचा हिस्सा, हेड। और जो श्री जो होता है उसको कहते हैं घर का कोई मुखिया है तो वो श्री है, यानी इसका हेड है, सर है। तो पूरे घर में एक ही श्री होता है, सारे श्री नहीं हो सकते। आप ये कहें कि भाई कोई सभा है उसमें सबको श्रीमान बोले या श्री बोले, नहीं हो सकता, श्रीमंतु नहीं बोल सकते। उसी प्रकार जो मेरा नाम है सुधीर, इसमें जो धीर शब्द है इसका मतलब होता है अक्ल वाला, और सु माने अच्छी अक्ल वाला, ये पाली का शब्द है सुधीर। तो इसी से धीमंतु बना है, धीमंतु मतलब अक्ल वाला, अक्ल वाले धीमंतु। तो सब हर व्यक्ति को आप धीमंतु नहीं बोल सकते, मगर हर व्यक्ति को नमस्कार कर सकते हैं। और जो मान्यवर है, मान्यवर का मतलब है वर माने श्रेष्ठ होता है और मान्य माने जिसको माना है, यानी हमने जिसको श्रेष्ठ माना है उसको मान्यवर बोलते हैं। जैसे हम बोलते हैं स्वयंवर कर लो, ये स्वयंवर हो गया, तो मतलब जो आपको स्वयं में सबसे श्रेष्ठ लगता है उसको स्वयंवर हो गया। महिलाएं करती थी, जो वर श्रेष्ठ होता था उसको चुनती थी। तो जो मान्यवर शब्द है वो सबके लिए इस्तेमाल नहीं हो सकता। ये अलग अलग तरह के शब्द हैं, इसलिए किसी भाषा के प्रति जो कि इंटरनेशनल घोषित हो चुकी है उसके किसी शब्द को लेके कोई आदमी सीधे ऑर्डर पास कर देता है तो समझना चाहिए, सोचना चाहिए। उसमें व्यक्ति को भाग लेने से पहले सीधे सीधे इमोशनल हो जाते हैं। कोई चीज यहाँ रखी जाती है तो सोच समझ के रखी जाती है, उस पर पूरी तरह से चिंतन होता है। दस किताबें पढ़ के रखते हैं, ऐसे नहीं रखते। कोई जवाब मांग सकता है तो जवाब देने के लिए तैयार रहते हैं। तो सीखो भाई, नहीं सीखोगे तो दिक्कत हो जाएगी। क्योंकि यहाँ अभी मुझे एक व्यक्ति मिले आज जो हमारे समण संघ में स्पोक हैं। उन्होंने साहब Kanshiram जी के साथ में काम किया और वो मुझे बहुत ज्यादा मोटिवेट करते हैं कि साहब Kanshiram जी के बारे में मैं जानूं। अक्सर बताते रहते हैं, कई बार मिलने आए, अब साहब Kanshiram तो है नहीं, तो वो मुझसे बात करने लगे कि सुधीर जी आप जो काम चल रहा है इधर, जो ऐसा हो रहा है, मैं सब देख रहा हूँ, स्पोक हूँ, और जब भी मेरी जरूरत हो तो बता देना, मैं अभी जरा इलेक्शन में लगा हुआ हूँ और दस तारीख तक मैं फ्री हूँ। फिर मुझे कहने लगे कि साहब Kanshiram ने ऐसा किया, साहब Kanshiram, मैं सुनता रहा, मैं अक्सर उनकी सुनता रहता हूँ।
तो मैं उनकी बातों को तर्क से बताता हूँ, वो तर्क में ऑलमोस्ट हार जाते हैं। तो वो झुंझला गए इस बार जब उन्होंने तर्क में कहा, तो उन्होंने कहा आप साहब Kanshiram जी के नाम से चिढ़ते हैं, इधर रहते हैं ashok विहार में, बहुत पुराने साथी हैं, बड़े साथी हैं। मैंने कहा नहीं, मैं चिढ़ता नहीं हूँ, क्योंकि मैं व्यक्ति पूजा में नहीं जाता और समण संघ कभी व्यक्ति पूजा में नहीं जाएगा। व्यक्ति पूजा में जाना होगा तो हम किसी भी व्यक्ति के पीछे चले जाएंगे। अभी भी व्यक्तियों के नाम पूजे जाते हैं, उनके कोई परिणाम आते नहीं है। और तो उन्होंने कहा नहीं, मैं व्यक्ति पूजा नहीं करता। मैंने कहा जो आप कर रहे हैं, आप मुझे बताइए कि आप मुझे बताते हैं कि साहब Kanshiram का जो विचार है समण संघ में हम लेके आए, आप बार बार इस बात पे हमें फोकस करते हैं, लेके आते हैं, साहब Kanshiram जी का वर्क बताइए। तो उन्होंने कहा जी कि पहले वो उन्होंने सरकारी कर्मचारियों का संगठन बनाया। मैंने कहा ठीक है, क्या सरकारी कर्मचारियों के संगठन बनाने के बाद सरकारी कर्मचारी प्रोटेक्ट हुए? क्या सरकारी कर्मचारी बचे? या सरकारी कर्मचारियों के सारे अधिकार चले गए और उनकी जितनी रोजी रोटी वो भी चले गई और उनकी संख्या बीस परसेंट रहेगी, इस बात को मानते हो? कह रहे हाँ मैं मानता हूं। तो इसका मतलब सरकारी कर्मचारियों का संगठन से सरकारी कर्मचारियों को तो लाभ हुआ नहीं, ये बात आप माने, उनका पे बैक टू तो हुआ मगर उनके लिए कुछ नहीं हुआ। और अब समाज में पैसे नहीं आने वाले दस साल बाद, क्योंकि सरकारी कर्मचारी तो चले गए, सरकारी कर्मचारी तो खत्म हो गए, प्राइवेट हो गए, तो समाज को चलाएगा कौन? पहले तो सरकार, तो सरकारी कर्मचारी प्रोटेक्ट नहीं हुए, इस बात को आप मानोगे? कि हाँ इस बात को मैं मानता हूं, क्योंकि सरकारी कर्मचारियों का जब संगठन बनाया तो सरकारी कर्मचारियों को बचाने के लिए उसमें कुछ नहीं था। उनको सीधे सीधे कह दिया गया कि आपके लिए कुछ नहीं है इसमें, आपको सिर्फ देना है, अपना टाइम देना है, टैलेंट देना है, money देनी है, और आपके लिए, आपके लिए कुछ नहीं है, आप मरो या जियो आप जानो। इसलिए अलग अलग सरकारी संगठन बने, मगर उस सरकारी संगठन को जो सबसे बड़ा संगठन मानते हैं, जो साहब Kanshiram ने बनाया, उसमें सरकारी कर्मचारी फना हो गए, खत्म हो गए, बीस परसेंट पे आगे, इस बात को उन्होंने माना। फिर मैंने कहा फिर बताइए उन्होंने क्या किया? तो उन्होंने कहा जी उसके बाद उन्होंने फिर सामाजिक मूवमेंट बनाया, dalit शोषित मुक्ति ये बनाया, तो वो गरीब गरीब लोगों के लिए था, ठीक है, क्या उससे गरीबों को कुछ फायदा हुआ? तो कह रहे जी नहीं, गरीबों को तो फायदा नहीं हुआ, गरीब तो बढ़ गई। चलो आगे बढ़ते हैं। फिर उन्होंने क्या किया? फिर उन्होंने कहा जी फिर उन्होंने पॉलिटिकल पार्टी बनाई। तो मैंने उनसे पूछा जब उन्होंने पॉलिटिकल पार्टी बनाई तो उन्होंने सामाजिक संगठन का क्या किया? तो उन्होंने कहा जी सामाजिक संगठन तो वो छिन्न भिन्न हो गया, उन्होंने छोड़ दिया। मैंने क्यों छोड़ा उन्होंने सामाजिक संगठन? वो जो जो सरकारी कर्मचारी का संगठन था वो क्यों छोड़ा? क्या कारण रहे उसके छोड़ने के, और छोड़ने की जरूरत क्या थी? वो कौन सा वजन पड़ रहा था? वो तो उनको पैसे देता था, उनको टाइम देता था, उनको टैलेंट देता था। कह रहे जी उसके कारण रहे, उसमें टूट फूट हो गई। तो इसका मतलब वो टूट फूट नहीं बचा पाए। तो उनकी जो पॉलिसी थी वो ऐसी थी कि उसमें टूट फूट हो गई, लोगों के लालच रहे होंगे, कोई ना कोई बात रही होगी, वो उसको नहीं पहचान पाए, क्योंकि वो संगठन चलाने वाले थे नहीं, वो तो अफसर थे। और उन्होंने एक किताब पढ़ी, उस किताब को पढ़ने के बाद उन्होंने मूवमेंट चलाई। इस बात को मानते हो? क्या हाँ जी मानते हैं। फिर क्या किया? कह रहे उन्होंने पॉलिटिकल पार्टी बनाई।
क्या लास्ट में उन्होंने ये कहा था कि जी मैं बहुजन समाज पार्टी बना पाया, बहुजन समाज नहीं बना पाया? कह रहे हाँ जी, उन्होंने कहा। तो वो इस बात को एक्सेप्ट करके गए कि भाई वो बहुजन समाज नहीं बना पाए। कि इस बात को मानते हो? कि हाँ जी। तो जब सारी बात आप मानते हो, सारी जानते हो, तो यहाँ तो पॉलिटिकल का कोई एबीसीडी है ही नहीं। हम तो पॉलिटिक्स का कुछ जानते नहीं यहाँ, और पॉलिटिक्स के लिए हमारे पास दो सेंटेंस हैं। सारे समण लोग इकट्ठे होके आइए और ईवीएम को हटवा के आइए। अगर आप ईवीएम नहीं हटवा सकते तो आप करोगे क्या? जब आप खुद अपने लिए ईवीएम नहीं हटवा सकते, हमारा क्या हमारा क्या करोगे? इस बात पर वो खामोश हो गए। तो मैंने उनसे ये कहा कि देखो, हम व्यक्ति के पीछे नहीं जाते, और जितने भी आज तक दुनिया में रिफॉर्मर हुए हैं जिन्होंने सामाजिक लोगों का परिवर्तन किया है और जो सच्चे लोग रहे हैं, उन्होंने कभी ये नहीं कहा मेरे पीछे जाना, मेरे फोटो लगवाना, मेरी मूर्तियां लगवाना, मेरे पे हार चढ़ाना, मेरा बर्थडे मनाना, मेरा मरण दिन मनाना, मेरी जयकारे लगाना, मेरे नाम के तुम बड़े बड़े मंदिर बनवाना, मेरे बड़े बड़े नाम के आले बनवाना, मेरे बड़े बड़े नाम के बिहार बनवाना, उसमें मेरी बड़ी बड़ी मूर्ति लगा के तुम मेरी स्तुति गान करना, और अगर कोई बोले तो उसकी पिटाई कर देना, अगर कोई बोले तो उसको गाली बकना, अगर मेरे नाम पे कुछ करे तो तुम उसको ऐसे करना। ये किसी भी महापुरुष ने पूरी दुनिया के ने कभी नहीं किया। चाहे आप पुराने समय के जो यूरोप के लोग हैं जिसमें ईसा आते हैं, या ईसा को देख लो, ईसा कभी नहीं कह गए कि उनका प्रचार करना है या प्रसार करना है। चाहे वो जो मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में उनका देख लो, लोगों ने बाद में उनके नाम से साहिबा और साहिब की प्रथा चलाई है, वो चलती है। यहाँ जितने भी संत आए हैं उनमें से किसी संत ने कहा हो तो मेरी मूर्ति लगाना, मेरा समुदाय बनाना, मेरा डेरा बनाना, मेरा आश्रम बनाना, मेरा बाबा बनाना, मेरा प्रचार करना, मेरा प्रसार करना, और तुम उन सब चीजों के नाम पे लड़ना। कभी कोई संत नहीं कहेगा कि तुम उसके नाम का कुछ बनाना या उसके नाम का जयकारा लगाना या संबोधन में उसका नाम इस्तेमाल करना। लोगों ने बाड़े बना लिए, लोगों ने जातियों से तो हम परेशान थे ही थे, और ऊपर से लोगों ने संतों के बाड़े बना लिए, इनसे और परेशान हो गए, और ऊपर से रही से ही कसर हमारे संगठनों ने पूरी कर दी। हम तो पूरी तरह से घिरे पड़े हैं चारों तरफ से। भाई हमारे लिए तो सांस लेने की जगह नहीं है, और ऊपर से ये छोटी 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 बातें आ जाती हैं। तो यहाँ अच्छा खासा होता है कि लोग अपना ब्रेन स्टॉर्मिंग करेंगे, कुछ जुड़ने जुड़ने की बात करेंगे, जुड़ने जुड़ने की बात तो एक तरफ हो जाती है, या फालतू की कोई ना कोई इसमें टांग देता है, और हमारे सारे लोग इसमें बुद्धिजीवी लग जाते हैं इसमें कि भाई इस बात को आगे बढ़ाया जाए। व्यक्तियों ने, जो व्यक्ति ने अपने के पीछे कहा या जो व्यक्ति ये कहता है कि मेरे नाम का जयकारा लगाना है, वो रिफॉर्मर या सच्चा आदमी नहीं होता। कोई जीते जी अपनी मूर्ति बनवा ले, कोई अपने पोस्टर छपवा ले, कोई माला पहनना शुरू कर दे, कोई टोपी लगाना शुरू कर दे, वो सामाजिक कार्यकर्ता नहीं होता, वो राजनीतिक में चलता है, क्योंकि वहां उनको अपना प्रचार प्रसार अपने चेहरे का करना होता है।
जितने भी महापुरुष आए हैं उन्होंने ये कहा है कि आपको निरंतर काम करना है, तो निरंतर विचारधारा पे काम करना है, विचारधारा को लोगों तक अप्लाई करना है। विचारधारा का प्रचार का मतलब है कि लोग उस विचारधारा को फॉलो करें, उस पर चलें। चलने के लिए कहा है, उसका रट्टा करने के लिए नहीं कहा है, उसका फोटो लगाने के लिए कहा है, उसको कैश करने के लिए कहा है। लोगों ने क्या किया, सारे महापुरुष दुनिया में जितने भी आए, जैसे महापुरुष गए तो उनके आसपास के लोग उनके मालिक बन गए। साहब हमने देखा, मतलब अभी भी यहाँ जो लोग हैं कई सारे तो हमें इस बात की तड़ी मारते हैं, हमने बाबा साहब को देखा। एक आदमी बीस मिनट खा गया माइक पे, कह रहा हमने बाबा साहब को देखा। मेरा नंबर आया, मैंने कहा भाई हमको तो डूब के मर जाना चाहिए, तूने बाबा साहब को देखा, तू बीस मिनट खा गया यहाँ। अबे बीस मिनट का तेरा फायदा क्या हुआ? तू बीस मिनट बाबा साहब का काम करता, तू दस आदमियों को जोड़ता, रोकता, कुछ करता, और हमने तो बाबा साहब को देखा नहीं, तो हमें तो श्रम से मर जाना चाहिए। ऐसे ही हर संत महापुरुष के लोगों के आसपास उनके जमा हो गए, जमवाड़े हो गए। उन्होंने उस महापुरुष का अच्छे काम को कैश करने के लिए उनके मठ बना दिए, उनके डेरे बना दिए, उनके झंडे डंडे बना दिए, उनकी ड्रेस बना दी। जबकि महापुरुष तो फक्कड़ घूम रहा है, महापुरुष ने कभी कोई ड्रेस नहीं बनाई, मगर यहाँ तो लोगों ने बिल्कुल ऐसा कैसा सिस्टम बना दिया। ये सब जगह महापुरुष को खत्म करने के लिए लोगों से कवायद करवाई जाती है और उसको आग में घी डाल के उसको और ऊंचा किया जाता है। इसलिए उससे सावधान रहना चाहिए, व्यक्ति के पीछे नहीं जाना, डॉक्टर Ambedkar के पीछे नहीं जाना है, बुद्ध के पीछे नहीं जाना है। डॉक्टर Ambedkar ने जो कहा है वो करना है, बुद्ध ने जो जीवन भर किया है वो करना है। वो कर सको तो तो समण संघ है, और वो ना कर सको तो फिर संगठन है। फिर तो खूब प्रचार प्रसार करो भैया, खूब कहो कि बाबा साहब का जयकारा, और जयकारा बोलो हमारे बोधिसत्व का, और जयकारा बोलो हमारे भगवान बुद्ध का, और उससे बेड़ा पार होता। तो इतने जयकारे लग रहे हैं कि अब तक तो बीस बार बेड़ा पार हो गया होता। सबने ये कहा इकट्ठे होना है, सबने ये कहा संगठित होना है। काम वो है इकट्ठे होने का, इकट्ठे होने का काम नहीं हुआ। इकट्ठे होने के नाम पे सबने दरबार लगा लिए, सबने दुकान खोल ली। मतलब नाम तो किया कि इकट्ठा होना है, बाबा साहब ने कहा ऑर्गेनाइज होना है, बुद्ध ने कहा संघ में जाना है, संघ बनाना है, संघन शरणं गच्छामि है। तो जो बुद्ध के नाम पे लोगों ने अलग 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 अलग, किसी ने बिहार बना लिया, जिनमें झगड़े चल रहे हैं, आठ आठ मुकदमे चल रहे हैं, दस दस मुकदमे चल रहे हैं, दुकानें खुल गई उसके अंदर। किसी ने बुद्ध विहार बना लिया तो वहां पार्टी पॉलिटिक्स हो रही है। तो बुद्ध ने कब पार्टी पॉलिटिक्स सिखाई कि मेरा नाम होना चाहिए, मेरा नाम, वहां नाम के लिए काम हो रहा है। कैसा बुद्ध सीखा भैया तुमने? बाबा साहब Ambedkar नाम से उनतीस लाख संगठन है, बुद्ध के नाम से हजारों संगठन है, भाई कैसा उन्होंने सीख के आए हो? काम तो उन्होंने इकट्ठा होने के लिए किया था, इकट्ठा नहीं होते इसीलिए मरवा दिया।
बात नहीं मानते इसलिए मरवा दिया, जयकारा नहीं करते इसलिए मरवा दिया। क्या फ़र्क पड़ता है कि आप जय भीम बोलो या ना बोलो? फ़र्क इससे पड़ता है कि आप जय भीम की बात मानो या ना मानो। जय भीम की बात मानोगे तो जय भीम होता है, जय भीम करने से जय भीम नहीं होता। तो जय भीम की बात है कि आपको ऑर्गेनाइज रहना है। तो ऑर्गेनाइज का मतलब बताना पड़ता है, बड़े चीख चीख के बताना पड़ता है कि भैया ऑर्गेनाइज का मतलब है कि सबको एक साथ आना है, पूरे परिवार को एक साथ आना है। कहा डॉक्टर Ambedkar ने कहा कि भाई ऑर्गेनाइज का मतलब ऐसा है कि अलग अलग और उनतीस लाख संगठनों में तुम अलग अलग रहना, उसको ऑर्गेनाइज कहते हैं। कौन कहता है? किसी भी आदमी से बाहर वाले से पूछ लो क्या इसका मतलब ऑर्गेनाइज होता है? कोई कहेगा पागल हो क्या? इकट्ठे होने का मतलब ये होता है क्या तुम उनतीस लाख टुकड़ों में टूट जाओ, जातियों में टूटे पड़े हो, संतों में टूटे पड़े हो, डेरों में टूटे पड़े हो, महापुरुषों ने अलग अलग खेमे बना दिए, महापुरुषों के उसमें टूटे पड़े हो, बुद्ध के हज़ार टुकड़े कर दिए उसमें टूटे पड़े हो, और खुद तुम्हारे खुद के अपने टुकड़े हुए पड़े वो अलग हैं, कैसे इनसे जीतोगे? और जब तक इकट्ठे नहीं होगे तो जीतने का रास्ता खुलता नहीं, क्योंकि पैसा हमारे पास है नहीं जो हम कोई बिज़नेस कर लें या हम खा लें। जमीनें हमारी सारी छिन गई हैं, नौकरियाँ हमारी बीस परसेंट बची हैं, दस साल में ज़ीरो परसेंट हो जाएँगी, वो खत्म हो चुकी हैं। ठेके में मिलेगा आठ हज़ार, दस हज़ार, बारह घंटे का काम करना पड़ेगा, तो वहाँ तो दिमाग भी ना चले, पढ़ाई की तो बात छोड़ो। पढ़ाइयाँ इतनी महँगी हो गई हैं कि आप पढ़ नहीं सकते, क्योंकि एक करोड़ में डॉक्टर और पचास लाख में इंजीनियर बनता है, पचास लाख में एमबीए होता है। अच्छा, पढ़ लिख गए मकान बेच के तो नौकरी कहाँ करोगे, क्योंकि आपकी तो प्राइवेट में कोई फैक्ट्री है नहीं, प्राइवेट में कोई है नहीं। अच्छा, पॉलिटिक्स में आपकी चलती नहीं, एक सौ इकतीस आपके लोग बैठे रहते हैं, हर विधानसभा लोकसभा में बैठे रहते हैं, फिर भी आपके सारे अधिकार चले गए जो बाबा साहब लेके आए थे, आपकी आँखों के सामने चले गए। और रोज एक नियम उल्टा होता है और आपकी आँखों के सामने आपका जो बिल है आरक्षण का वो फाड़ दिया जाता है, और उनके दो दिन के अंदर प्राइवेट सेक्टर में आरक्षण पास हो जाता है और आपके आरक्षण का चटका दिए कभी लोकसभा में लटकता है, आपके एक सौ इकतीस लोग बोलते नहीं, तो आपके पॉलिटिकल लोग भी बेकार हैं, वहाँ से भी आपकी उम्मीद नहीं है। तो आपके सामाजिक संगठन है वो अब सारे सारे काम करने लगे हैं, उनका सिर्फ़ एक काम रह गया है कि बस अपने संगठन को चमकाना, अपने चेहरे को चमकाना, और कोई बोले तो उसको ये कहना कि ये आदमी ठीक नहीं है, गद्दार है, और वो जयकारा लगाते हैं। सामाजिक संगठनों में जीते जी, सामाजिक संगठनों में जो लटके बटके बैठे हैं लोग तीस साल से, वो अपनी जयकारे लगवाने लगे हैं। हमारा पतन तो वैसे ही हो गया, जब हम व्यक्ति का जयकारा लगा दें समझो हमारा बेड़ा गर्क हो गया, उसमें लटके पड़े हैं। लड़कों को बड़ी जल्दी है, लड़कों ने सामाजिक आंदोलन शुरू किया, अभी तो जुम्मा जुम्मा तीन दिन हुए, वो टिकट की लाइन लाइन में लगे, हाथ पैर जोड़ रहे हैं, रोते घूम रहे हैं कि भैया हमें टिकट दो, टिकट दो, टिकट दो, पता नहीं कौन सी क्रांति करने वाले हैं भाई उससे। और राजनीति में तो आपको पता ही है कि राजनीति में तो हमारे हज़ार टुकड़े हुए पड़े हैं और तमाशा हम रोज देख रहे हैं अखबारों में और इसमें उसमें। तो भाई बाबा साहब का काम कर कौन रहा है, बुद्ध का काम कर कौन रहा है, संतों का काम कर कौन रहा है? सारे आदमी कह रहे हैं कि हम काम कर रहे हैं, काम कर रहे हैं, काम जा कहाँ रहा है? नाले में जा रहा है काम, नाले में जा रहा है, गाद बन के जा रहा है। इसलिए नाले में जो बदबू उठ रही है, छड़न उठ रही है, उसको देखे कौन? तो ये समण संघ की एक उम्मीद है। ये समण संघ एक शायद खुशबूदार कोई नदी दिखाई दे रही है कि इसमें काम बन जाएगा, पर इसमें काम बनेगा कैसे? भाई पानी तो इसके आप हो, आप इसमें पानी जितना डालोगे उतनी तेजी से नदी बहेगी, उतनी तेजी से आपके बच्चों को पानी मिलेगा। तो इसमें पानी डालने का काम कौन करेगा? ये तो सूखी पड़ी हुई है, है तो बाबा साहब की, है तो बुद्ध की, मगर सूखी पड़ी हुई है। तो इसमें पानी डालने का काम आप करोगे। जनसंख्या बल जितना इसमें आता जाएगा उतनी इसमें लहर उठती चली जाएगी, उतने बच्चे खुश होते चले जाएंगे। तो जनसंख्या बल को, लोगों को इकट्ठा करने का काम कौन करेगा? यहाँ तो गप्पे करवा लो, कोई फालतू की मीटिंग होती है उसमें दो चार पांच घंटे खूब गप्पे करवा लो, बेकार की बातों पे बहस करवा लो भाई, जिनसे कुछ नहीं मिलने वाला, जिनसे कुछ नहीं होने वाला, उन पे बहस करवा लो, मगर जुड़ने जोड़ने की बात मत करवाओ। क्योंकि जुड़ने जोड़ने का काम कौन करेगा? करेगा भैया जिसके बच्चे मरते होंगे। अरे भैया तुम्हारे बच्चे मरने वाले हैं, किसी के बच्चे नहीं मरने वाले हैं, तुम्हारे बच्चे मरने वाले हैं। सबका नंबर आने वाला है, किसी का दस साल बाद और किसी का बारह साल बाद आएगा नंबर सबका। तो लोग कहते हैं जी सबका नंबर कैसे आएगा? हम तो भाई विदेशों में बैठ गए, हमने तो बहुत बड़ी बड़ी नौकरी ले ली, हमने तो अपने रोजगार सेट कर लिया, हमारे तो किराए के मकान है, हमारी तो तीन मंजिला कोठी है, हम तो एमपी हो गए, हम तो कैबिनेट हो गए, हम तो आईएएस हैं, हम तो आईपीएस हैं, हम तो इंजीनियर हो गए, हम तो डॉक्टर हो गए, हमने तो ये काम कर लिया। आएगा नंबर सबका, सबका आएगा। कैसे आएगा बता देता हूं। सम्राट ashok के बाद से लेके और पूरे बारह सौ तेरह सौ साल अब तक, पांच सौ छह सौ साल पहले तक, जब तक ये काल्पनिक कहानियां नहीं आई थी, तब तक भी हम बहुत सुखी थे, तब तक भी castsystem डेवलप नहीं हुआ था, तब तक भी बुद्ध की आइडियोलॉजी काम करती थी, तब तक भी हमारे पास जमीनें थी, खेते खलियान थे, तब तक भी हम सारा व्यापार खुद करते थे और दुनिया का सत्ताईस परसेंट जीडीपी भारत से चलता था और श्रमण लोगों से चलता था। क्या रेशम, क्या लकड़ी, क्या शहद, क्या अचार, क्या बीज, क्या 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 मसाले, क्या आ, कपड़ा, ये सब चीजें यहाँ से जाती थी, रेलगाड़ियों में भर भर के जा, जाती थी और सत्ताईस परसेंट जीडीपी मिलता था। दुनिया में मसाले हमारे फेमस रहे, इसलिए इसलिए अंग्रेज यहाँ आए, मसालों के लिए यहाँ आए थे। तो वो सारी चीजें हम पैदा करते थे। तो पत्थरों पर लिखने वाले हम थे, तो किताबें लिखने वाले हम, तो यहाँ की वास्तुकला बहुत बढ़िया थी। इतने इतने बढ़िया पत्थर काट काट के हम चीजें बनाते थे, इमारतें बनाते थे, जिसका कोई जवाब नहीं, दुनिया में कहीं नहीं बनती थी। तब छब्बीस सौ साल पहले, बाईस सौ साल पहले, तेईस सौ साल पहले तब हम बनाते थे। ऐसे ऐसे ashok की लाट और पत्थर बनाए कि आज तक नहीं बन पाए। इतने चिकने, इतने पॉलिश, और एक पीस में से पत्थर बनता था पूरा। जितनी भी लाट बनती थी, जितने स्तंभ बनते थे, एक पत्थर में से, और क्या छोटी सी छेनी से, और कोई उपकरण नहीं। और उससे हमारे लोग उस पूरे के पूरे लाट को वन पीस में उठा के लेके आते थे और उसको लगाते थे। ऐसी टेक्निक थी और ऐसी इंजीनियरिंग थी हमारे पास में। वो टेक्निक इंजीनियरिंग, इतने बढ़िया बढ़िया हमारे अस्पताल थे कि पूरी दुनिया पढ़ने आती थी, इतने बढ़िया बढ़िया हमारे हॉस्पिटल थे कि पूरी दुनिया इलाज कराने आती थी। क्या चीज नहीं थी हमारे पास में, धन धान्य पैसा सब हमारे पास था। हमारा मतलब श्रमण लोगों के पास था। कहाँ गया भैया?
जो राजा थे सम्राट ashok के जमाने में, जो जो सेनापति थे, वो सारे खाक में चले गए, क्योंकि संघ खत्म हो गया। वो सारे जो बिज़नेस था वो तहस नहस हो गया, खेत खलियान चले गए, पढ़ाई चली गई, कहाँ आ गए, कहाँ पहुँच गए? आगे गले में हांडी और पीछे झाड़ू, हर व्यक्ति के आ गया। क्यों आ गया, कैसे आ गया? भाई जिन्होंने खूब कोठियाँ बना ली थी, जिन्होंने खूब पैसे बना लिए थे, जिनके पास खूब सलन थी, सल्तनत थी, जिनके पास खूब खेत थे, खलियान थे, जो मालिक थे, वो कैसे यहाँ तक पहुँच गए? पहुँच जाते हैं, क्योंकि अगर आप अपना जो अपनी ताकत है, अपना जो संघ है, अपने जो लोग हैं, अगर आप उनकी वैल्यू नहीं समझते, ह्यूमन रिसोर्सेज की वैल्यू नहीं समझते, तो फिर आपका पतन होना निश्चित है। क्योंकि human resource is the ultimate resource for human. हम ही अपने लिए सबसे बड़े संसाधन हैं, बाकी सब चीजें तो हम पैदा करते हैं। मनुष्य हर चीज बनाता है, पृथ्वी में सारी चीज मौजूद है, मगर बनाता मनुष्य है। तो सबसे बड़ी मशीन और सबसे बड़ा कारीगर और सबसे बढ़ाने बढ़ाने वाला जो स्रोत है और सबसे जो ताकतवर है वो मनुष्य है। तो हम है वो लोग, और जिनकी जितनी संख्या भारी उनकी उतनी ताकत ज्यादा। और संविधान इसी बात को कहता है, नेचुरल है कि भाई ज्यादा संख्या लेके आओगे तो मैं आपके लिए काम करूँगा। बस ज्यादा संख्या लेके आनी है और संख्या पैदा नहीं करनी है। ऐसा कौन सा बच्चे पैदा करे खड़े करने हैं कि भैया पहले बच्चे पैदा होंगे फिर जनसंख्या बढ़ेगी फिर हमारा वोट बनेगी फिर आएगा। ऑलरेडी भैया ऑलरेडी 120 करोड़ है। और ओबीसी की बात छोड़ दो, औरों की बात छोड़ दो, तो 30 करोड़ हम हैं जिनको हम आज की डेट में ये कहते हैं कि फाइट करना चाहिए। जो बाबा साहब जिन्होंने बाबा साहब ने जो हमको दिया, तो 30 करोड़ भी अगर इकट्ठे हो जाए तो बाकी अपने आप आ जाएँगे। हैं तो सारे समण, मगर 30 करोड़ तो इकट्ठे हो सकते हैं। और इकट्ठे होने में कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि इकट्ठे होने में दिक्कत नहीं है कि पुराने जागरूक हैं, पुराने समण संगी हैं, सिर्फ बताना है कि भाई एक परिवार एक संघ में आना है। उस बताने के लिए जाएगा कौन, उस बताने के लिए कौन प्रचार करेगा, कौन उनके लिए वीडियो बनाएगा, कौन उनके लिए पोस्ट करेगा, कौन उनके लिए आर्टिकल लिखेगा, कौन बताएगा। अगर आप उन तक पहुंचोगे नहीं तो उन्हें क्या पता कि कहाँ कौन लोग हैं, उन्हें क्या पता कि कहीं कोई समण संघ उनका अपना भी है जो उनका इंतजार कर रहा है, उन्हें क्या पता। सेम अगर यही स्पीड चलती रहेगी, यही स्पीड चलती रहेगी, हम भाषण दे दे के खूब एक्सपर्ट हो जाएँगे। हो सकता है हमें भाषणबाजी के लिए ऑस्कर पुरस्कार भी मिल जाए, मगर उससे होगा क्या? भाषणबाजी से पेट नहीं भरता, पेट भरता है लोगों को इकट्ठा करके, अपनी शक्ति को इकट्ठा करके, अपने अधिकार, अपना हिस्सा लेने से भरता है, तब पेट भरता है। इसलिए इतने भाषण सुने हमने, इतने विचार सुने, उससे बात नहीं बनती, बात बनेगी इकट्ठा होने से। तो इकट्ठा होने के लिए काम कौन करेगा? काम वो करेगा जिसे अपने बच्चे बचाने हैं, जिसे अपने परिवार के, अपने रिश्तेदार के बच्चे बचाने हैं, जिसे अपने समाज के बच्चे बचाने हैं, जिसे समण समाज के बच्चे बचाने हैं, वो काम करेगा। तो सारे समण है भाई, सबके बच्चे बचने हैं, तो काम सबको करना पड़ेगा। तो कैसे करना पड़ेगा काम इकट्ठा होने के लिए? इकट्ठा होने के लिए कोई फीस नहीं देनी, कोई पैसा नहीं देना। आओ और देखो समण संघ में कैसा काम है। यही पस्सी को, यही पस्सी को, यही पस्सी को, यही काम करते थे बुद्ध। बुद्ध क्या करते थे? बुद्ध कहते थे अरे आके तो देख, एक बार बैठ के तो देख, आ जो उनके पास आता था केवल सवाल जवाब पूछता था, जैसे यहाँ पोर्टल पे आते हैं सवाल जवाब पूछते हैं, सीधे सीधे ऑर्डर पास कर देते हैं, ऐसे वहां भी आते थे बुद्ध के समय। तो बैठे हुए सभा में तो सवाल दाग दिया, तुम्हारे बाल क्यों नहीं है बुद्ध जी, तुम्हारे बाल क्यों नहीं है तथागत जी, तथागत जी ये तुम बैठे रहते हो क्या करते रह रहते हो, तथागत जी इस तरह बैठने से कौन सी क्रांति होती, ऐसे बहुत क्वेश्चन आते थे, वो फालतू का जवाब ही नहीं देते थे। यहाँ तो लोग जवाब देना शुरू कर देते हैं क्योंकि सारे buddhist हैं, एक बात नहीं सीखते बुद्ध से। अरे फालतू की बातों का जवाब क्यों देते हो भैया, एनर्जी जाती है। जो दे रहा है वो तो अपनी विद्ता दिखा रहा है, आप क्यों उसमें इन्वॉल्व हो रहे हो, आप मत इन्वॉल्व हो। तो बुद्ध कहते थे आ बैठ इधर, यहाँ बैठ और देख, ऐसे ऐसे सीख, ऐसे देख बुराई कैसे आती है, बुराई कैसे जाती है, वो सिखाते थे। तो तेरह हफ्ते सिखाते थे, तेरह हफ्ते के बाद कहते थे कोई प्रश्न तेरा, कहते जी नहीं अब कोई प्रश्न नहीं है, मैं सब सीख गया। तो भैया दो चार हफ्ते यहाँ रुको, एक आध महीने यहाँ आओ, देखो, समण संघ में अंदर आओ, काम देखो, फिर प्रश्न करो, आपके प्रश्न खत्म हो जाएंगे, आपको पता चल जाएगा कि यही सत्य है इकट्ठा होना, और कोई सत्य नहीं है। अगर ये सत्य ना होता तो सारे के सारे लोग एक ही बात नहीं कहते कि संघे शक्ति, संघे शक्ति, इकट्ठे होने में शक्ति है, लकड़ियां एक साथ होती हैं तो टूटती नहीं है, कबूतर जाल उड़ा के ले जाते हैं, झाड़ू साफ कर देती है, जंगल में जानवर रहते हैं तो बच जाते हैं, मधुमक्खियां इकट्ठी होती हैं तो बच जाती हैं, और ये चींटियां इकट्ठी रहती हैं तो बच जाती हैं, और हम लोग बंदर भी इकट्ठे रहते हैं तो बच जाते हैं। ऐसा नहीं बोलते सारे, सारे बोलते हैं, इसका मतलब ये बात सच है। भाई सच बात है तो उसको मानो, तो मानो, उसको जानो, तो उस पर काम करो। उस पर काम नहीं करोगे तो फिर तो बाबा साहब का जयकारा लगाते रहो, जयकारे से तो सारे अधिकार चले गए भाई। जय भीम बोलने में कसर नहीं छोड़ी हमारे लोगों ने। भाई साहब मैं अभी यहाँ तीन सौ बयासी लोग हैं और मैं जय भीम जोर से चिल्लाऊं तो मुझसे बड़े बड़े जोर से चिल्ला देंगे, मगर होगा क्या उससे? जय भीम तो चिल्लाने का फायदा तब है जब ये तीन सौ इक्यासी से तीन हजार आठ सौ दस हो जाएं, तब जय भीम जोर से होता है। काम अगर करना है महापुरुष का, महापुरुष का नारा लगाना है, महापुरुष की जय जयकार करनी है, तो उसका काम बढ़ा दो। तो हमने ये बात समण संघ में अप्लाई किया। हमारा दिमाग जब भी खराब करने लोग आते हैं, बहल साहब का एक वीडियो लगाया, उस पर आगे क्या बोलते हैं वो अंधभक्त जो थे लगे उसमें बदतमीजी करने के लिए। अरे कोई बात पूछी है तो उसका जवाब, जवाब दे दो। क्या व्यक्तिवाद में जाते हो, व्यक्ति का जय जयकारा लगाते हो, वो अपने नेता का जय जयकारा लगा रहे हैं। भाई व्यक्ति का नेता ये सिखाया नेता ने तुम्हें कि व्यक्ति का जय जयकारा करना है? जय जयकारा मत करो, सवाल का जवाब दो, सवाल का जवाब नहीं तो चुप रहो। क्योंकि कोई आदमी सवाल पूछता है उसका राइट बनता है पूरे देश में, नहीं है जवाब तो चुप रहो। तो जय जयकारा लगाना शुरू कर दिया तो पता चल गया कि उनकी अकल कैसी है और उनका नेता कैसा है। तो आप भैया जय जयकारे मत पढ़ना, समण संघ में काम करना। अगर जिंदा रहना है, बचना है, बच्चों को बचाना है। और अगर नहीं काम कर सकते हो तो भाई कुछ भी कर लेना, फिर आप बचने वाले नहीं हो। ये बिल्कुल नंगा सत्य है, नंगा। इसको बुरा लगे या इसको भला लगे या इसको अच्छा लगे या कड़वा लगे या मीठा लगे, सत्य यही है। और समय ज्यादा नहीं है हमारे पास में, इसलिए प्रचार और प्रसार जितना तेज कर सकते हो इस बात का कि हमको इकट्ठा होना है, हमको जुड़ना है और जीतना है, जुड़ना है और जीतना है। और संगठनों के नेताओं को ये कहने के लिए जितना प्रचार प्रसार करोगे कि भाई किस किस से लड़ें? तुम्हारे उनतीस लाख संगठनों से लड़ें, या ये संत बाबा की डेरे हैं उनसे लड़ें, या जो छह हज़ार सात सौ तैंतालीस जाति है उनसे लड़ें, या अपने आप से लड़ें। इसलिए भाई इन सबको अभी फ़िलहाल बंद करो, पहले इकट्ठे हो जाओ। ये जितनी तेज़ी से हम कहते रहेंगे और करते रहेंगे, कहते रहेंगे और करते रहेंगे, तो क्या करना है? यहाँ कोई पैसा तो है नहीं जुड़ने का, यहाँ सारे लोग ज़मीन पर बैठते हैं, यहाँ कहीं कोई रजिस्ट्री नहीं है, यहाँ कोई कोई फार्म नहीं है, यहाँ कोई छोटा बड़ा नहीं है, यहाँ कोई ऐसा नहीं है कि कोई व्यक्ति छोटा है कोई बड़ा है, यहाँ सब जितने आदमी है नर है उनको सर कह के बोलते हैं, और जितनी लेडीज़ हैं उनको सबको महिला कह के बोलते हैं, बहन जी कह के बोलते हैं महिलाओं को। तो यहाँ बहन जी है या सर हैं, ये दो शब्द यहाँ यहाँ चलते हैं। या किसी भी हालत में ना मंच है, ना माला है, ना माइक है, यहाँ कभी ज़िंदगी में कोई नेता पैदा होगा भी नहीं। और यहाँ आपको हर काम बताया जाता है संडे को कि कितना काम हुआ है, कितना हुआ है, ताकि आपको खुद अपने होने का पता चल जाए कि आप कहाँ एग्जिस्ट करते हो, आप स्टैंडिंग कहाँ है आपकी, कितना काम है। और यहाँ सारी खुली किताब है, यहाँ कोई चीज छुपी नहीं है। कोई भी आदमी प्लेटफॉर्म पे खड़े होकर ये पूछ सकता है कि ये बात बताइए मुझे, वो बात छुपाई नहीं जाएगी, वो बात खुली बताई जाएगी। कई बार लोगों को दिक्कत हो जाती है, कारण क्या है कि इतने दिनों से संगठन में काम किया है और यहाँ अचानक संघ आ गया। तो संघ का जो माइंड मेकअप हुआ है, जो माइंड में सॉफ्टवेयर है और जो हम संघ का डाल रहे हैं, तो कई बार आदमी डुअल बिहेव कर जाता है। डुअल बिहेव मतलब स्प्लिट बिहेव कर जाता है। स्प्लिट बिहेव उसको पता नहीं चलता, मतलब बात करेगा संघ की और पैटर्न काम करेगा संगठन का, या वो काम करेगा संगठन का और बात करेगा संघ की, मतलब उसकी स्प्लिट इमेज आ रही है। ये प्रॉब्लम आएगी अभी, क्योंकि लोगों को संघ के बारे में पता नहीं, उनके खून में तो है। तो चूँकि संगठन में काम किया है, व्यक्ति के पीछे काम किया है, व्यक्ति के लिए काम किया है, व्यक्तिवाद को बढ़ाया है, व्यक्ति का जयकारा बोला है, दिन रात उसके सपनों में व्यक्ति रहता है, और कई बार वो व्यक्ति के फ़ोटो दिखा के या व्यक्ति की वीडियो दिखा के या व्यक्ति के नाम से ये भी कहता है कि देखो मैं इस व्यक्ति के साथ था, इसलिए कि ताकि उसको कुछ इज़्ज़त मिले और मिल जाए, अच्छी बात है, इज़्ज़त में कोई दिक्कत नहीं है, फोकट की चीजें देनी चाहिए, उसका कौन सा पैसा लगता है, और अपने बड़े बूढ़ों को खूब इज़्ज़त देनी चाहिए। मगर भाई समय नहीं है हमारे पास में इन बातों के लिए, क्योंकि इन बातों में अगर समय लग गए तो फिर तो हम इसी में लग लगे रहेंगे। अभी समय काम करने का है, जब हम जीत जाएँगे तो फुर्सत से सुनेंगे कि हमारे बुज़ुर्गों ने क्या किया, हमारे महापुरुषों ने क्या किया, कौन कैसे करता था, कौन, क्योंकि जो जीत जाते हैं उनके पास फिर काम ही क्या है। उनके पास काम ये रहता है कि अपने महापुरुषों की गाथाएँ सुने और उनकी पिक्चर बनाएँ, उनके वीडियो बनाएँ और लोगों को दिखाएँ। अभी तो हम मर रहे हैं, तो अभी गाथाएँ सुनाने का समय नहीं है, अभी तो सीधे सीधे काम करने का समय है। इसलिए अपना प्रचार करने की बजाय जुड़ना है और जोड़ना है, जुड़ना है जोड़ना है, इसका प्रचार करना है और तेजी से करना है। जितनी तेजी से हम प्रचार कर जाएँगे उतनी तेजी से बच जाएँगे। यही मंत्र है। धन्यवाद।
आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
Dhammam saranam gacchami.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammam saranam gacchami.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saranam gacchami.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchami.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchami.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saranam gacchami.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saranam gacchami.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saranam gacchami.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saranam gacchami.
Dutiyampi Sangham saranam gacchami.
साधु साधु।